नमस्कार दोस्तों, kaan ka dard एक ऐसी परेशानी है जिसकी वजह से खाना पीना और सोना मुहाल हो जाता है। कान में दर्द होने का सबसे बड़ा कारण बैक्टीरिया है। कान में दर्द और भी कई कारणों की वजह से हो सकता है, जैसे कान में पानी चला जाना, जमा हुआ कान का मैल, कान पर अधिक दबाव पड़ना, एलर्जी, सर्दी जुकाम, स्किन में किसी तरह के इन्फेक्शन की वजह से भी कान में दर्द हो सकता है। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो नहाते हुए कानों में अंदर तक पानी देकर साफ करते हैं, जिससे पानी कान के अंदर तक चला जाता है और कान के अंदर की नालिका गीली रहने लगती है। कान के अंदर की नलिका गीली रहने और फंगल संक्रमण के खतरे के कारण ये दर्द ज़्यादा परेशान करता है। आप भी अक्सर कान के दर्द से परेशान रहते हैं तो उसका घरेलू इलाज करें। घरेलू नुस्खों की मदद से आप कान के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं।
लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहेंगे।
ठंडी या गर्म सेक से सिकाई करें। कान के दर्द से परेशान हैं तो कान की सिकाई करें। सिकाई करने के लिए आप गर्म पानी या फिर बर्फ से सिकाई कर सकते हैं। सिकाई करने के लिए आप हीटिंग पैड या फिर आइस पैड का सहारा ले सकते हैं। ठंडा गर्म पैड नहीं होने पर आप कपड़े को गर्म या ठंडे पानी में भिगोकर उससे सिकाई कर सकते हैं। लहसुन का तेल लगाएं। कान के दर्द में राहत दिलाने में लहसुन का तेल असरदार है। एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर लहसुन संक्रमण को कंट्रोल करेगा, साथ ही कान के दर्द से भी छुटकारा दिलाएगा। लहसुन का तेल बनाने के लिए आप लहसुन की कलियों को सरसों के तेल में डालकर गर्म करें। जब लहसुन बूरा हो जाए तो गैस से उतारकर छान लें। तेल गुनगुना होने पर उसकी दो तीन बूंदें कान में डालें। लहसुन का तेल कान के दर्द से छुटकारा दिलाएगा। प्याज का रस। प्याज में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण कान में इन्फेक्शन के खतरे को कम करते हैं। प्याज का रस इस्तेमाल करने से कान के दर्द से राहत मिलती है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक कान में दर्द होने पर एक चम्मच प्याज के रस को हल्का गुनगुना कर लें और दिन में दो बार कान में दो से तीन बार डालें। कान के दर्द से राहत मिलेगी।
तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीन पर आए हमारे चैनल के लोगो पर क्लिक करें। धन्यवाद।